हे दोस्तों, वेलकम बैक। तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे मटेरियल्स के कुछ इंपॉर्टेंट कन्वर्जन जो रिलेटेड होंगे Rate Analysis के लिए, क्योंकि जब भी हम Rate Analysis को प्रिपेयर करेंगे तो उसमें हमें जो मटेरियल्स रिक्वायर्ड होंगे उनकी क्वांटिटी हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, उनके लिए जो कन्वर्जन रिक्वायर्ड होता है उसे हम इस वीडियो के थ्रू डिटेल में समझेंगे। इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो अभी हम इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और सबसे पहले हम देख लेते हैं cement के लिए, यानी अगर हमें cement की क्वांटिटी क्यूबिक मीटर में है तो उसे हम केजी में कैसे कैलकुलेट करेंगे, या अगर हमारी cement की क्वांटिटी केजी में है तो उसे हम बैग्स में कैसे कन्वर्ट करेंगे, बैग्स में तो क्यूबिक मीटर में हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, उसे हम इसमें समझ लेते हैं। तो जब भी हम cement के लिए कन्वर्जन करेंगे तो उसके लिए हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या पता होना चाहिए, cement की डेंसिटी। तो जो cement की डेंसिटी होती है वो कितनी होती है, 1440 केजी पर क्यूबिक मीटर, ये होती है cement की डेंसिटी। और इसी की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, cement को हम क्यूबिक मीटर, क्यूबिक मीटर से बैग में कन्वर्ट कर सकते हैं, बैग से हम केजी में कन्वर्ट कर सकते हैं, केजी से हम क्यूबिक मीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, हमें पता है कि एक बैग cement का वेट कितना होता है, 50 केजी। तो अगर हमें पता करना है कि एक क्यूबिक मीटर cement में कितने नंबर्स ऑफ बैग्स आते हैं तो हम कैसे पता करेंगे, उसे हम पता करेंगे डेंसिटी की हेल्प से। तो जो डेंसिटी होती है cement की वो कितनी होती है, 1440 केजी पर क्यूबिक मीटर। तो उसे हम क्या करेंगे, हमें पता है कि एक बैग cement का वेट कितना होता है, 50 केजी। तो हम क्या करेंगे, जो हमारी डेंसिटी ऑफ cement है उसे हम 50 केजी से डिवाइड कर देंगे, जिससे हमें पता चल जाएगा कि एक क्यूबिक मीटर cement में हमें कितने नंबर्स ऑफ बैग रिक्वायर्ड होते हैं। तो जो उसे मैंने यहाँ पे किया हुआ है, हमारे cement की डेंसिटी कितनी थी, 1440 केजी पर क्यूबिक मीटर, उसे हमने डिवाइड किया 50 केजी से। उसे हम क्या करेंगे, 1 से भी डिवाइड करेंगे, क्यूबिक मीटर को हटाने के लिए उसे हम 1 क्यूबिक मीटर से भी डिवाइड करेंगे, जिससे हमें मिल जाएगा cement की क्वांटिटी इन केजी। तो एक क्यूबिक मीटर में हमें कितना cement रिक्वायर्ड होगा, 1440 केजी। अब हमें पता है कि एक बैग में जो cement आता है वो कितना था, 50 केजी। तो उसे हम क्या करेंगे, 50 केजी से डिवाइड कर देंगे, जिससे हमें पता चल जाएगा नंबर ऑफ बैग्स, यानी एक क्यूबिक मीटर cement के लिए हमें कितने नंबर ऑफ बैग रिक्वायर्ड होंगे, 28.8 बैग्स हमें रिक्वायर्ड होंगे एक क्यूबिक मीटर cement की क्वांटिटी के लिए। तो ये आगे हमारे पास number of bags in 1 cubic metre cement. लेकिन अब अगर हमें पता करना है कि एक बैग में कितना क्यूबिक मीटर cement आता है तो हम कैसे पता करेंगे, हम एक क्यूबिक मीटर को किससे डिवाइड मार देंगे, 28.8 से हम डिवाइड मार देंगे, क्योंकि हमें पता है कि एक क्यूबिक मीटर में 28.8 बैग्स आते हैं। तो एक बैग में कितना क्यूबिक मीटर आएगा वो हमें कैसे पता चलेगा, एक क्यूबिक मीटर को हम इससे हम डिवाइड मार देंगे 28.8 से, तो हमें पता चल जाएगा कि एक बैग में कितना क्यूबिक मीटर cement आता है। तो हमने क्या किया, 1 क्यूबिक मीटर को 28.8 से डिवाइड किया, तो हमें मिल गई यहाँ पे cement की क्वांटिटी इन क्यूबिक मीटर, तो वो कितनी आई, 0.03472। उसे हम अप्रोक्स बोल सकते हैं 0.035 क्यूबिक मीटर। तो इस टाइप से हमें मिल जाएगा एक बैग में इतना क्यूबिक मीटर cement हमें रिक्वायर्ड होता है। इसे आप चाहो तो दूसरे वे में भी कैलकुलेट कर सकते हो। हमें पता है कि cement की डेंसिटी कितनी होती है, 1440 केजी पर क्यूबिक मीटर। और हमें एक और चीज़ पता होती है कि एक बैग में cement कितना आता है, 50 केजी।
तो हम क्या करेंगे, 50 केजी को डेंसिटी से डिवाइड मार देंगे तो हमें मिल जाएगा उस बैग में इतना क्यूबिक मीटर Cement आता है, और उसकी वैल्यू भी यही आएगी सेम टू सेम 0.03472, और उसे आप अप्रोक्स कितना बोलोगे, इतना ही बोलोगे 0.035 क्यूबिक मीटर। तो जो Cement से रिलेटेड इंपॉर्टेंट कन्वर्सन थे वो हमने सीख लिए। वो क्या क्या थे, एक बैग में कितना Cement आता है, 50 केजी, और एक बैग Cement की क्वांटिटी क्या होती है क्यूबिक मीटर में, 0.035 क्यूबिक मीटर, और एक क्यूबिक मीटर Cement में कितने नंबर्स ऑफ बैग्स आते हैं, 28.8 बैग्स आते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया। और इनका यूज हम क्या करेंगे जब हम Rate Analysis को बनाएंगे। अब नेक्स्ट हम समझ लेते हैं Bricks के लिए कि Bricks के नंबर हम कैसे कैलकुलेट करते हैं जब हम ब्रिक वर्क के लिए Rate Analysis को प्रिपेयर करते हैं। तो जब भी हम ब्रिक वर्क के लिए Rate Analysis को प्रिपेयर करेंगे तो उसमें हमें क्या रिक्वायर्ड होते हैं, नंबर ऑफ ब्रिक। तो नंबर ऑफ Bricks हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, नंबर ऑफ ब्रिक कैलकुलेट करने के लिए हमें पता होना चाहिए ब्रिक का मॉड्यूलर साइज। तो जो ब्रिक का मॉड्यूलर साइज होता है उसके डायमेंशन क्या होते हैं, 20 centimetre by 10 centimetre by 10 centimetre. Modular size यानी जो हमारे ब्रिक का स्टैंडर्ड साइज होता है प्लस उसमें जो मोर्टार ज्वाइंट आते हैं उनको मिला के जो साइज बनता है उसे हम क्या बोलते हैं, मॉड्यूलर साइज ऑफ ब्रिक। तो ये आ गया मॉड्यूलर साइज ऑफ ब्रिक। तो हमें पता होना चाहिए कि एक क्यूबिक मीटर में कितने नंबर्स ऑफ ब्रिक आते हैं, जिससे हम इजीली फाइंड आउट कर लेंगे किसी भी वॉल्यूम के लिए नंबर ऑफ Bricks. तो एक क्यूबिक मीटर में कितने Bricks आएंगे उसे पता करने के लिए हम क्या करेंगे, एक क्यूबिक मीटर को हम किससे डिवाइड कर देंगे, जो हमारे ब्रिक का मॉड्यूलर साइज है उससे हम उसको डिवाइड कर देंगे। तो हमें पता चल जाएगा एक क्यूबिक मीटर में कितने नंबर्स ऑफ ब्रिक हमें रिक्वायर्ड होती है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास मॉड्यूलर साइज है ब्रिक की उसके डायमेंशन किसमें, सेंटीमीटर में, उसकी यूनिट को हम किसमें चेंज करेंगे, मीटर में। तो जैसे हमने सेंटीमीटर को मीटर में चेंज किया तो जो ब्रिक की मॉड्यूलर साइज है उसकी मीटर में डायमेंशन कैसे आएंगे, 0.2 मीटर बाय 0.1 मीटर बाय 0.1 मीटर। अब हमें पता करना है कि एक क्यूबिक मीटर में कितने नंबर्स ऑफ ब्रिक आती है। तो हम क्या करेंगे, 1 क्यूबिक मीटर वॉल्यूम को किससे डिवाइड कर देंगे हम, जो हमारे ब्रिक की मॉड्यूलर साइज है उससे हम 1 क्यूबिक मीटर को डिवाइड कर देंगे। तो 1 cubic metre divided by 0.2 into 0.1 into 0.1। तो जैसे हम इसे सोल्व करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि एक क्यूबिक मीटर में हमें कितने नंबर्स ऑफ ब्रिक रिक्वायर्ड होते हैं। तो एक क्यूबिक मीटर में हमें कितने नंबर्स ऑफ ब्रिक रिक्वायर्ड होते हैं, 500 नंबर्स, यानी एक क्यूबिक मीटर में हमें 500 नंबर्स ऑफ ब्रिक रिक्वायर्ड होंगे। तो 10 क्यूबिक मीटर में कितने रिक्वायर्ड होंगे, 10 इंटू 500, यानी कितना आ जाएगा, 5000 नंबर्स ऑफ ब्रिक रिक्वायर्ड होंगे हमें 10 क्यूबिक मीटर ब्रिक वर्क के लिए। इसी टाइप से आपको किसी भी पर्टिकुलर क्वांटिटी के लिए नंबर ऑफ ब्रिक कैलकुलेट करने हैं तो उसमें आपको क्या करना है, 500 का मल्टीप्लाई करना है। जब क्वांटिटी क्यूबिक मीटर में हो तभी आप 500 का मल्टीप्लाई करना। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, जैसे हमें नंबर्स ऑफ ब्रिक मिल जाएंगे उसके बाद हमें मोर्टार भी रिक्वायर्ड होता है ब्रिक वर्क में। तो ब्रिक वर्क में मोर्टार की क्वांटिटी हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, जो हमारे ब्रिक की जो स्टैंडर्ड साइज होती है 19 centimetre by 9 centimetre by 9 centimetre, उसके वॉल्यूम को हम किसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे, जो हमारा ब्रिक वर्क का वॉल्यूम है उसमें से हम क्या करेंगे, जो हमारे ब्रिक के स्टैंडर्ड साइज का वॉल्यूम आएगा टोटल नंबर्स ऑफ ब्रिक के लिए, उसको हम क्या करेंगे, टोटल ब्रिक वर्क के वॉल्यूम में से सब्ट्रैक्ट करेंगे, जिससे हमें क्या मिल जाएगा, वॉल्यूम फॉर मोर्टार। अब जैसे हमें वॉल्यूम फॉर मोर्टार मिलेगा हम क्या करेंगे, उससे मोर्टार की क्वांटिटी कैलकुलेट कर लेंगे।
तो ब्रिक के लिए भी आपको समझ में आ गया। अब नेक्स्ट हम समझ लेते हैं स्टील के लिए। तो स्टील के लिए भी सेम उसी टाइप से हम करेंगे। स्टील के लिए भी हमें क्या पता होना चाहिए, डेंसिटी ऑफ स्टील। तो जो डेंसिटी ऑफ स्टील होती है वो क्या होती है, 7850 केजी पर क्यूबिक मीटर, ये होती है डेंसिटी ऑफ स्टील। अब इसी डेंसिटी की हेल्प से हम क्या करेंगे, सीमेंट की क्वांटिटी हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अब अगर हमें पता करना है कि एक क्यूबिक मीटर में हमें कितना स्टील रिक्वायर्ड होगा तो हम कैसे पता करेंगे, एक क्यूबिक मीटर में हम किसका मल्टीप्लाई करेंगे, डेंसिटी ऑफ स्टील का, जिससे हमें पता चल जाएगा कि एक क्यूबिक मीटर में हमें इतना स्टील रिक्वायर्ड होगा। तो हम कैलकुलेट कर लेते हैं quantity of steel in one cubic metre के लिए। तो वन क्यूबिक मीटर में हमने क्या किया, डेंसिटी ऑफ स्टील का मल्टीप्लाई किया कुछ इस टाइप से, तो हमें मिल गया एक क्यूबिक मीटर के लिए हमें कितना स्टील रिक्वायर्ड था, 7850 केजी स्टील हमें रिक्वायर्ड है वन क्यूबिक मीटर के लिए। ये आ गई सीमेंट की क्वांटिटी या सीमेंट का वेट। अब इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज आती है कि हमें पता होना चाहिए किसी भी स्ट्रक्चर में स्टील की क्वांटिटी कितनी आती है उस स्ट्रक्चर के वॉल्यूम के। तो जैसे अगर हमें कॉलम के लिए पता करना है कि जो कॉलम का वॉल्यूम है उसमें कितना स्टील हमें रिक्वायर्ड होगा, हम कैसे पता करेंगे, तो उसके लिए क्या होता है, जो हमारा कॉलम होता है उसमें हम कितना स्टील प्रोवाइड करते हैं, जो उसमें स्टील की क्वांटिटी आती है वो कितनी आती है, वन से फाइव परसेंट आती है उस कॉलम के वॉल्यूम के। यानी जो कॉलम का वॉल्यूम रहेगा उस कॉलम में उस वॉल्यूम का वन से फाइव परसेंट क्या रहता है, स्टील की क्वांटिटी रहती है। उसी टाइप से हम बीम के लिए जो स्टील की क्वांटिटी लेते हैं वो कितनी लेते हैं, वन से टू परसेंट के बीच में, स्लैब और लिंटल्स के लिए जीरो पॉइंट सेवन से वन परसेंट के बीच में। तो जब भी हम Rate Analysis को बनाएंगे तो उसमें हम कॉलम, बीम या स्लैब के लिए जो स्टील की क्वांटिटी लेंगे वो कैसे लेंगे हम, वन परसेंट ऑफ वॉल्यूम, यानी जो हमारा वॉल्यूम रहेगा वर्क का उसका हम वन परसेंट लेके चलेंगे स्टील की क्वांटिटी इन तीनों के लिए। अगर हमारा फाउंडेशन और फुटिंग रहा तो उसके लिए हम कितना लेते हैं, जीरो पॉइंट फाइव से जीरो पॉइंट एट परसेंट के बीच हम लेके चलते। तो उसे यूजुअली हम कितना लेके चलेंगे Rate Analysis के दौरान, जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, किसके लिए, फाउंडेशन और फुटिंग के लिए। लेकिन कॉलम्स, बीम, स्लैब और लिंटल्स के लिए हम कितना लेके चलेंगे, one percent of total volume, जिससे हमें पता चल जाएगा कि इन स्ट्रक्चर में हमें इतनी क्वांटिटी ऑफ स्टील रिक्वायर्ड है। देन जो स्टील की क्वांटिटी आएगी उसमें हम किसका मल्टीप्लाई करेंगे, डेंसिटी ऑफ स्टील का, जिससे हमें पता चल जाएगा वेट ऑफ स्टील। अब इसके बाद हमें एक और इंपॉर्टेंट चीज रिक्वायर्ड होती है इन स्टील को टाई अप करने के लिए, यानी इन स्टील को बाइंड करने के लिए हमें क्या रिक्वायर्ड होते हैं, बाइंडिंग वायर्स। तो जो बाइंडिंग वायर्स आते हैं उनकी क्वांटिटी हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो क्वांटिटी ऑफ बाइंडिंग वायर हम कितनी लेके चलते हैं, one percent of weight of steel. यानी अगर हमारे स्टील का वेट हंड्रेड के जी आ रहा है तो उस हंड्रेड के जी स्टील को बाइंड करने के लिए हमें कितना बाइंडिंग वायर रिक्वायर्ड होगा, वन परसेंट ऑफ हंड्रेड के जी, यानी उस वेट ऑफ स्टील का वन परसेंट हमें बाइंडिंग वायर रिक्वायर्ड होगा। तो इस टाइप से आपको बाइंडिंग वायर की क्वांटिटी मिल जाएगी। अब ये आपको सारे कन्वर्जन समझ में आ गए। अब हम एक और चीज देख लेते हैं कि ड्राई वॉल्यूम कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो जब भी हम किसी पर्टिकुलर वर्क के लिए Rate Analysis को बनाएंगे तो उसमें हमें ड्राई वॉल्यूम रिक्वायर्ड होता है concrete के लिए, मोर्टार के लिए, क्योंकि जब भी हमें एग्जैक्ट क्वांटिटी मिलेगी सीमेंट सैंड एग्रीगेट की, जब हमें ड्राई वॉल्यूम पता होगा concrete का या मोर्टार का। तो डिफरेंट टाइप ऑफ वर्क के लिए concrete और मोर्टार का ड्राई वॉल्यूम हम कैसे कैलकुलेट करते हैं उसे भी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं पीसीसी और आरसीसी वर्क के लिए। तो जब भी हम पीसीसी और आरसीसी वर्क करेंगे तो उसमें हमें क्या रिक्वायर्ड होगा, concrete. तो उसमें जब हम concrete का ड्राई वॉल्यूम कैलकुलेट करेंगे वो कैसे कैलकुलेट करेंगे, जो हमारे वर्क का वॉल्यूम आएगा उसमें हम क्या करेंगे, एक्स्ट्रा 52% ऐड करेंगे फोर वाइड्स के लिए, जिससे हमें मिलेगा ड्राई वॉल्यूम ऑफ concrete. यानी अगर हमारा आरसीसी वर्क और पीसीसी वर्क का वॉल्यूम आ रहा है टेन क्यूबिक मीटर, उसमें हम क्या करेंगे, एक्स्ट्रा 52% ऐड करेंगे, यानी 1.52 का मल्टीप्लाई करेंगे हम टेन क्यूबिक मीटर में, जिससे हमें मिल जाएगा ड्राई वॉल्यूम ऑफ concrete. अब नेक्स्ट उसी टाइप से देख लेते हैं हम प्लास्टरिंग के लिए।
तो प्लास्टरिंग के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले थर्टी परसेंट एक्स्ट्रा ऐड करते हैं to fill up joints and unevenness. Then उसके बाद हम क्या करते हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा ऐड करते हैं फॉर वॉइड्स के लिए, जिससे मिलेगा ड्राई वॉल्यूम ऑफ मोर्टार। तो प्लास्टरिंग में हम क्या करेंगे, जैसे हमारे प्लास्टरिंग वर्क का कोई वॉल्यूम है उसमें हम सबसे पहले क्या करेंगे, उस वॉल्यूम का थर्टी परसेंट एक्स्ट्रा निकालेंगे, किसके लिए, फिलअप जॉइंट्स और अनइवननेस के लिए। देन उसके बाद जो हमारा वॉल्यूम आएगा उसका हम क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा कैलकुलेट करेंगे, जिससे मिलेगा ड्राई वॉल्यूम ऑफ मोर्टार। अगर आपको दो बार कैलकुलेट नहीं करना है और आपको डायरेक्ट कैलकुलेट करना है तो डायरेक्ट आप कैसे कैलकुलेट करोगे, आपको डायरेक्टली सिक्सटी परसेंट एक्स्ट्रा ऐड करना है, जिससे मिलेगा dry volume of mortar for plastering के लिए। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं ब्रिक वर्क के लिए। तो ब्रिक वर्क में हम कैसे कैलकुलेट करेंगे ड्राई वॉल्यूम ऑफ मोर्टार, जो हमारा वॉल्यूम रहेगा उसमें हम क्या करेंगे, एक्स्ट्रा थर्टी परसेंट ऐड करेंगे वॉइड्स के लिए, जिससे हमें मिल जाएगा ड्राई वॉल्यूम ऑफ मोर्टार। और मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज बता दूं, जो हम ब्रिक वर्क में थर्टी परसेंट एक्स्ट्रा लेते हैं for getting dry volume of mortar, तो उसमें हम थर्टी परसेंट तो लेंगे, लेकिन इसके अलावा हम क्या करते हैं उसमें थर्टी परसेंट से एक्स्ट्रा भी ले सकते हैं। जैसे हमें मोर्टार लेयर की थिकनेस रखनी है उसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, उसमें एक्स्ट्रा परसेंटेज ऐड करेंगे उसके ड्राई वॉल्यूम के लिए। मिनिमम हमें कितना करना है, थर्टी परसेंट, इससे ज़्यादा भी हम ले सकते हैं, thirty five percent, forty percent, forty five percent, fifty percent. वो कैसे चेंज होगा, वो उसके कंडीशन के अकॉर्डिंग चेंज होगा। जैसे हमें मोर्टार की लेयर प्रोवाइड करनी है, अगर हमें मोर्टार की थिक लेयर प्रोवाइड करनी है तो उसके बेसिस पे हम थर्टी परसेंट से ज़्यादा भी उसमें हम एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं for getting dry volume of mortar. तो ये बात ध्यान रखना। और ब्रिक वर्क में हम थर्टी परसेंट मिनिमम लेंगे, लेकिन हम थर्टी परसेंट से ज़्यादा भी उसमें ऐड कर सकते हैं for getting dry volume of mortar, क्योंकि वो किस पर डिपेंड करेगा, जैसे हम मोर्टार की लेयर प्रोवाइड करेंगे वो थिक लेयर है या थिन लेयर है उसके बेसिस पे क्या होगा, इसमें जो परसेंटेज है वो चेंज होंगे, लेकिन मिनिमम हमें कितना लेके चलना है, थर्टी परसेंट मिनिमम लेके चलना ही पड़ेगा। अब उसी टाइप से हम देख लेते हैं concrete फ्लोरिंग के लिए। तो concrete फ्लोरिंग में हम क्या करेंगे, जो हमारा वॉल्यूम रहेगा उसमें हम सिक्सटी परसेंट एक्स्ट्रा ऐड करेंगे फॉर वॉइड्स के लिए, जिससे हमें मिलेगा dry volume of concrete in case of concrete flooring. तो ये आपको समझ में आएगा डिफरेंट वर्क के लिए। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो समझ में आया। तो इस वीडियो के थ्रू जो हमने इंपॉर्टेंट कन्वर्जन सीखे वो आपको कहाँ हेल्पफुल होंगे, जब हम Rate Analysis बनाएंगे उन वीडियो में आपको ये हेल्पफुल होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम पीसीसी वर्क के लिए Rate Analysis को प्रिपेयर करेंगे, जिससे कि आपको ये सारी चीजें वहाँ पे और अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो आई होप आपको वीडियो समझ में आया। तो अगर वीडियो आपको समझ में आया और वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को जो लाइक करना, साथ ही इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई डाउट हो तो आप उसे कमेंट करके पूछ सकते हो, और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना जिससे उन तक भी इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल का आइकन प्रेस कर देना, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ध्यान रखना। Thank you so much.